हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका laptop जिसमें window 11 है वो चलते चलते हैंग होने लगता है, यानी कि स्टक होने लगता है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसे स्टेप बताने वाला हूं जिनको अगर आप अपने window 11 laptop में अप्लाई करेंगे तो आपका laptop हैंग नहीं होगा। Hello guys, welcome to my YouTube channel technical solving. दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, आपने ऐसा देखा होगा कि आपका laptop जिसमें window 11 है कभी-कभी हैंग होने लगता है, यानी कि आप कीबोर्ड से फंक्शन तो एक्टिवेट कर रहे हैं परंतु स्क्रीन पे अप्लाई नहीं हो रहे हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको तीन ऐसे स्टेप बताने वाला हूं जिससे आपका laptop हैंग नहीं होगा। आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। अब बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला स्टेप, सबसे पहले हमें अपने laptop के होम स्क्रीन पे आना है। अब स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ से सेटिंग पे ओके करेंगे। सेटिंग के अंदर आपको ऐप्स पर ओके करना है। उसके बाद ऐप्स के अंदर स्टार्टअप पर ओके करेंगे। स्टार्टअप ऐप्स ओपन हो जाएंगी। यहाँ ये वो एप्लीकेशंस है जो laptop स्टार्ट होने के साथ साथ स्टार्ट हो जाती हैं। आपको इन सब ऐप्स को डिसेबल कर देना है। अब दूसरा स्टेप, हम स्टार्ट पे अगेन क्लिक करेंगे और सर्च पैनल में सर्च करेंगे एडिट पावर प्लान। अब इसे ओपन करना है। अब यहाँ आपको चेंज एडवांस पावर सेटिंग पे ओके करना है। अब यहाँ आपको पीसीआई एक्सप्रेस को एक्सपेंड करना है, यानी कि पीसीआई एक्सप्रेस के सामने प्लस साइन पे ओके करना है। अब लिंक स्टेट पावर मैनेजमेंट पे ओके करना है। अब ऑन बैटरी के सामने मैक्सिमम पावर से सेविंग पे ओके करना है। अब इसे ऑफ कर देते हैं। फिर अप्लाई पे क्लिक करना है और फिर ओके पे क्लिक करना है। नाउ थर्ड स्टेप, आपको दिस पीसी या माई कंप्यूटर ओपन करना है। आपको विंडो सी ड्राइव पे राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज के अंदर जाना है। अब यहाँ टूल्स पे क्लिक करना है। आपको चेक पे ओके करना है और स्कैन करना है। इसमें थोड़ा टाइम लग सकता है।
ये तीन स्टेप करने से आपका laptop हैंग नहीं होगा। दोस्तों, मैंने आपको अच्छे से स्टेप टू स्टेप बताया, इसके लिए एक लाइक तो बनता है। Thank you.